देखो, अभी एक टाइम टेबल आया है। टाइम टेबल पहले जो आया था ना, वो परसों के डेट पे आया था, सात तारीख की डेट थी और ऊपर में यहाँ पर लिखा था एक वर्ड प्रस्तावित। यहाँ पे लिखा था प्रस्तावित, यहाँ पर प्रस्तावित नहीं लिखा है। तो ये बीकॉम फ़र्स्ट ईयर का, बीकॉम सेकेंड ईयर और बीकॉम थर्ड ईयर का है। तो पहला पेपर पाँच तारीख से स्टार्ट है, लेकिन पाँच तारीख से जो फाइनल ईयर वाले बच्चे उनका कंप्यूटर एप्लीकेशन होगा। ठीक है? सेकेंड ईयर वाले बच्चों का पेपर पहला कब से स्टार्ट है? छह तारीख से जो कंप्यूटर एप्लीकेशन वाले हैं, और नौ तारीख से सेकेंड ईयर वालों का सेकेंड पेपर होगा। उसके बाद ग्यारह तारीख को बीकॉम फाइनल ईयर वाले लोगों का पहला पेपर है, जो ऑप्शनल ग्रुप है उसका। तो ऑप्शनल ग्रुप में कौन सा पेपर है? चार ग्रुप होते हैं फाइनल ईयर में। एक होता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, दूसरा होता है principle of marketing, information technology और फंडामेंटल ऑफ़ इंश्योरेंस। ज़्यादातर के बच्चे फाइनल ईयर में ने ये सब्जेक्ट लेते हैं, तो उनका पहला पेपर है ना प्रिंसिपल ऑफ़ मार्केटिंग का 11 मार्च को है पहला पेपर। दूसरा पेपर आप लोगों का, अगर मैं सेकेंड ईयर की बात करूँ तो 12 मार्च को है आधार पाठ्यक्रम हिंदी। पहला पेपर आप लोगों का कौन सा होने वाला है? हिंदी, सेकेंड ईयर वालों का। 13 मार्च को जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है फाइनल ईयर वालों का, उनका पेपर होगा इंटरनेशनल मार्केटिंग, अगर उसने मार्केटिंग वाला ग्रुप लिया है तो। ज़्यादातर बच्चे मार्केटिंग लिए, इसलिए मैं मार्केटिंग मार्केटिंग बोल रहा हूँ, ठीक है। बाकी एबीसीडी में से कुछ भी लेते हैं बच्चे। तो ये हो गया आप लोगों का सेकेंड ईयर वाले लोगों का जो पेपर हो रहा है 12 तारीख से स्टार्ट है, और फाइनल वालों का कब से स्टार्ट है? 11 से, जो नॉन कंप्यूटर वाले हैं उनका। 13 तारीख को उनका सेकंड पेपर होगा फाइनल वालों का, और सेकेंड ईयर वालों का 12 तारीख को पहला पेपर है, और इंग्लिश का पेपर होगा आपका 14 मार्च को, ठीक है। 14 मार्च को आप लोगों का क्या होगा? इंग्लिश का पेपर। 15 मार्च को 15 मार्च को फाइनल ईयर वालों लोगों का हिंदी पेपर होगा। इस बार क्या किया मालूम है? पेपर का सीक्वेंसिंग चेंज कर दिया है। सबसे पहला पेपर नॉर्मली हिंदी होता है, तो फाइनल वाले लोगों को इस बार ऑप्शनल ग्रुप को पहले डाल दिया है, और हिंदी इंग्लिश को क्या किया है, हिंदी को क्या कर दिया है, बाद में तीसरे नंबर का पेपर बना दिया है, ठीक है। उसके बाद 16 मार्च को है पर्यावरण अध्ययन, जो पेपर लास्ट में हुआ करता था उसको बीच में डाल दिया है, पर्यावरण अध्ययन, इन्वायरमेंटल स्टडीज। तो अपना लगभग लगभग सबका पास हो चुका है। तो क्या होता है, जो फ़र्स्ट ईयर में पास नहीं हुआ ना उसको सेकंड में देना पड़ता है, सेकंड में पास नहीं हुआ तो उसको कब देना पड़ता है, थर्ड में। तो अगर सबका फ़र्स्ट ईयर में पास हो चुका है या फ़र्स्ट ईयर वाले लोग अभी देंगे, जिसका सेकंड ईयर वाले हैं फाइनल वाले हैं जिनका पास है उनको देने की जरूरत नहीं है। उसके बाद 18 मार्च से 18 मार्च से फ़र्स्ट ईयर वाले लोगों का पहला पेपर चालू होगा, वो भी कंप्यूटर एप्लीकेशन। 18 मार्च को फाइनल फ़र्स्ट ईयर वालों का कंप्यूटर एप्लीकेशन का पेपर है। 19 मार्च को फाइनल वाले लोगों का इंग्लिश का पेपर है।
ठीक है? 20 मार्च को सेकेंड ईयर वाले लोगों का कॉर्पोरेट अकाउंट का पेपर है। ठीक है? उसके बाद 21 मार्च को फ़र्स्ट ईयर वाले लोगों का कौन सा पेपर होगा? कंप्यूटर का। ठीक है? उसके बाद सीधा कौन से तारीख की बात अगर बात हो रही है 20 तारीख, सेकेंड ईयर वालों की बात करूँ, सेकेंड ईयर वालों की बात करूँ 20 तारीख के बाद सीधा कौन सी डेट है? तो आप लोगों की तो चांदी है रे भाई सेकेंड ईयर वालों की 20 के बाद सीधा 28। हाँ तो बीच में होली है, कुछ भी रहे, लेकिन आठ दिन का लगभग गैप मिल गया आपको कॉर्पोरेट पढ़ने के लिए। ठीक है तो कम कॉर्पोरेट सॉरी कॉर्पोरेट के बाद कंपनी लॉ आ गया। अरे यार, मैं उल्टा सोच रहा था, कॉर्पोरेट के लिए कम गैप मिला, कंपनी लॉ के लिए भरपूर गैप दे दिया है, उल्टा होना था। और 22 तारीख को इनका फाइनल वालों का क्या है? इनकम टैक्स। और 30 मार्च को फ़र्स्ट ईयर वाले लोगों का पहला पेपर, अब मेन पेपर हिंदी चालू हो रहा है। फ़र्स्ट ईयर वाले तो एकदम मतलब चांदी में है, चांदी के थाली लेके बैठे हुए लोग। हाँ हाँ। उसके बाद एक अप्रैल को फाइनल ईयर वाले लोगों की ऑडिटिंग का पेपर है, ठीक है। फिर दो अप्रैल को सेकेंड ईयर वाले लोगों का कॉस्ट अकाउंटिंग का पेपर है। तीन तारीख को फ़र्स्ट ईयर वाले लोगों का अंग्रेज़ी का पेपर है, तीन अप्रैल को। फिर चार अप्रैल को फाइनल ईयर वाले लोगों का कौन सा पेपर है? इनडायरेक्ट टैक्स पेपर है, इनडायरेक्ट टैक्स। कुछ भी शफलिंग कर दिया फाइनल ईयर में, आगे पीछे कर दिया पूरा, ठीक है। और छह अप्रैल को आप पेपर है principle of business management second year वालों का। आठ अप्रैल को है वित्तीय लेखांकन। अच्छा आप लोगों को लग रहा होगा ये दो ग्रुप क्यों, दो दो कॉलम क्यों बना फ़र्स्ट ईयर वालों का? क्या हुआ है फ़र्स्ट ईयर वाले लोगों का इस साल से सिलेबस चेंज हो गया है। तो जो बच्चे सुपर सप्ली वगैरह देते हैं ना, तो उनका पेपर जो होगा ना, वो दूसरे सेकंड वाला कॉलम है, ठीक है। जो पूरा भूतपूर्व ये ये सब पुराना पाठ्यक्रम लिखा है और यहाँ पे क्या लिखा है? नया। तो अभी जो नए बच्चे, फ्रेश बच्चे एडमिशन लिए हैं ना, उनके लिए पहला वाले कॉलम के हिसाब से डेट लग रही है, और जो सेकंड वाले है कॉलम में वो पुराने बच्चे जो सप्ली सुपर सप्ली ऐसा कुछ देने वाले उनके लिए डेट है। सेकंड और फाइनल ईयर वालों का सिलेबस नहीं बदला है ना, उन लोगों का सेम है। तो 9 अप्रैल को मैनेजमेंट अकाउंटिंग का पेपर होगा फाइनल वालों का। 12 अप्रैल को बिज़नेस स्टैटिस्टिक्स का पेपर होगा सेकेंड ईयर वालों का। 13 अप्रैल को बिज़नेस कम्युनिकेशन का पेपर होगा फ़र्स्ट ईयर वालों का। 16 अप्रैल को फंडामेंटल ऑफ़ एंटरप्रेन्योरशिप का पेपर होगा, ठीक है। 18 अप्रैल को इनका मैथमेटिक्स का पेपर होगा फ़र्स्ट ईयर वालों का। 22 अप्रैल को 22 अप्रैल को बिज़नेस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बीआरएफ का पेपर होगा फ़र्स्ट ईयर वालों का। 25 अप्रैल को बिज़नेस एनवायरनमेंट का पेपर होगा फ़र्स्ट ईयर वालों का। उसके बाद 29 अप्रैल, बाप रे मई पहुँच गया, मई तक ही पहुँच गई गाड़ी।
बिज़नेस इकोनॉमिक्स लास्ट पेपर होगा फ़र्स्ट ईयर वालों का। मतलब पूरी गर्मी में हालत खराब हो जाएगी बच्चों की। अब आप लोगों का कब खत्म हो जा रहा है? सेकेंड ईयर वाले लोगों का सोलह को, और फाइनल ईयर वाले लोगों का कब खत्म हो जा रहा है? नौ अप्रैल। आप लोग सुखी हो जो सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर वाले में हो, और जो फ़र्स्ट ईयर वाले उनका 29 अप्रैल तक खींचेगा। अब मैं बोल सकता हूँ फ़र्स्ट ईयर वाले लोगों के लिए फ़ायदा भी है और नुकसान भी है। नुकसान क्यों? क्योंकि बहुत आगे खींच दी गाड़ी। और दूसरा फ़ायदा यह कि इनका है ना मालूम है जो सिलेबस चेंज हुआ है ना, अनाप शनाप सिलेबस बढ़ा दिए। पहले है ना, आप लोग जो फ़र्स्ट ईयर पास हुए ना, लिमिटेड नंबर ऑफ़ चैप्टर्स थे। इस बार चार चार नए नए पाँच पाँच चैप्टर ऐड हो गए। मैथ्स में वैदिक गणित ऐड हो गए। आप लोग सुखी हो जो फ़र्स्ट ईयर पास होके इस बार आ गए हो। मतलब ऐसा नहीं कि उन लोग दुखी हैं, उन लोगों को नया नया चीज़ों पढ़ने को मिल रहा है। जॉइंट वेंचर डाल दिए, ब्रांच अकाउंट नहीं था ब्रांच अकाउंट डाल दिए, ठीक है, कंसाइनमेंट डाल दिए, क्या क्या नहीं डाल दिए उनके में। और पेपर का पैटर्न भी चेंज होने की बातचीत चल रही है, लेकिन अभी तक वो पेपर पैटर्न की बात अभी कंफर्म नहीं है। अच्छा, ये जो टाइम टेबल है अभी मेरे पास फॉरवर्ड होके आया है, देखो इसकी ऑथेंटिसिटी का अपन कुछ बोल नहीं सकते, ठीक है। ऑथेंटिसिटी मतलब ये एक्चुअल है कि नहीं है, तो अब एक्चुअल है कि नहीं हो तो बात की बात है, लेकिन फ़िलहाल के लिए टाइम टेबल आया है जो आज के डेट में रिलीज़ हुआ है नौ तारीख को, और यहाँ पर प्रस्तावित नहीं लिखा है, मतलब ये एक्चुअल है, ठीक है। ये है भाई आप लोगों का टाइम टेबल। तो मैं एक काम करूँगा, इसकी समरी बना के दे दूँगा क्लास वाइज, फ़र्स्ट ईयर के लिए अलग, सेकंड ईयर के लिए, फाइनल ईयर के लिए अलग, ठीक है।